हेलो फ्रेंड्स, Meenus recipes में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे आलू की पूरी, जो आप ग्रीन चटनी, धनिया चटनी, टमाटो सॉस किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएँ। आलू की पूरी बनाने के लिए आलू हम लेंगे। ये छः medium size के आलू मैंने उबाल के और इसे तोड़ लिया है ठंडा होने के लिए। धनिया पत्ता, आठ से दस लहसुन की कलियों को अच्छे से पतले पतले काट लेना है और दो हरी मिर्च। मसाले में सिर्फ हम लेंगे हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर और नमक। चलिए अब हम बनाते हैं। सबसे पहले कढ़ाई लेंगे और उसमें एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा जब चटकने लगे फिर इसमें हम हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर डालेंगे। इसमें आप थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं कलर के लिए, ऑप्शनल है, अगर डालना चाहे तो डालें। अब इसमें हम लहसुन की कलियाँ, हरी मिर्च डाल देंगे और इसे हल्का सा भूनेंगे। एक मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें जो उबाले हुए आलू हैं वो डाल देंगे मैश करके, अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें हम नमक डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बस इसे दो मिनट भूनेंगे और दो मिनट भूनने के बाद इसमें हम कसूरी मेथी डाल देते हैं। कसूरी मेथी से जो आलू की पूरी का स्वाद है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है। थोड़ा सा डालना है हमें और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
यहाँ पे हम धनिया पत्ता डाल देंगे। ये हो गया। अब इसे हम बंद कर देते हैं और ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद ही पूरी में हम भरेंगे आटे में, क्योंकि अगर गर्म में हम अगर पूरी बनाते हैं तो ये फट, फटने लगता है पूरी। तो इसलिए जब हम ये ठंडा हो जाए अच्छे से तभी हम भरेंगे। तब तक हम अपना आटा तैयार करते हैं पूरी के लिए। ये देखिए, ये मैंने आटा गूंद लिया है। आप जैसे रोटी बनाते हो उस तरह से आप आटा गूंद लें और फिर हाथ में हल्का सा पत्थर लगा के आटे की लोई ले ले। जितनी बड़ी आपको बनाना है, अगर आप छोटी छोटी पूड़ियाँ बनाना चाहें तो आप छोटी छोटी पूड़ियाँ बना लें और इसे इसमें भर लें। आटे को ऐसे गो, गोल करके और इसमें ये जो हमने इसकी फीलिंग तैयार की है आलू की, वो डाल के और अच्छे से भर ले। अच्छे से बर्तन में कोट कर ले और इसे हल्के हाथों से बेल ले। ये हो गया। अब हम इसे सेकते हैं। तो चलिए तवा लेंगे, तवे को गर्म करेंगे और उस पर हम ये जो हमने पूरी बेली है वो डाल देंगे। जब ये एक साइड से अच्छे से पक जाएगी फिर हम दूसरे साइड से इसे पकाएंगे अच्छे से। जब ये दोनों साइड से पक जाए फिर इस पर हम हल्का सा घी लगाएं या फिर ऑयल, जो लगाना है वो आपके टेस्ट पे डिपेंड है। घी लगा के और इसे पलट दें। ये देखिए, ये पूरी जो है वो फूल गई है। अब दूसरे साइड से भी हम घी लगा देंगे। और फिर पलट देंगे। इसी तरह हम सारी जो पूरी है वो हम तैयार कर लेंगे।